विदेशों में अब क्रेडिट कार्ड से खर्च करना महंगा पड़ेगा। सरकार ने विदेश में क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करने के नियमों में बड़ा बदलाव किया है। विदेश यात्रा के लिए क्रेडिट कार्ड से पेमेंट को RBI ने LRS सिस्टम के दायरे में, लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के दायरे में ले आया है। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि भारतीय ग्राहक हर साल अधिकतम ढाई लाख डॉलर तक की राशि विदेश में भेज सकते हैं। अगर कोई इससे ज़्यादा अमाउंट भेजता है तो उसे RBI से मंजूरी लेनी होगी। ठीक है, ढाई लाख डॉलर की लिमिट तो ठीक थी, लेकिन अब इस ढाई लाख डॉलर में भी आप जो विदेश में जाके क्रेडिट कार्ड से खर्च करेंगे ये भी उसी में शामिल हो जाएगा। सर, बड़ी बात यह कि सरकार ने ऐसा किया क्यों, इस नए नियम का मतलब क्या है?
दो चीज़ें बदली हैं शुभम। एक ये बदला है कि जो सर आप विदेश में जाकर कितना अधिकतम पैसा खर्च कर सकते हैं वो ढाई लाख डॉलर है, यानी इतना पैसा आप भारत से विदेशी मुद्रा के तौर पर ले जा सकते हैं और वहाँ खर्च कर सकते हैं जिस भी माध्यम से ले जाएं। उसमें क्रेडिट कार्ड को शामिल कर लेने से जो ओवरऑल लिमिट है उसमें क्रेडिट और कैश दोनों शामिल हो गए हैं। एक तरीका तो ये कि विदेश जाने के लिए आप भारत से कैश कार्ड लेकर जाएँ या कैश लेकर जाएँ, भारत के बैंकों में पैसा रखें और यहाँ से कार्ड लें और उस कार्ड से विदेश में जाकर उस मुद्रा में खर्च करें। ज़्यादातर लोग कैश कार्ड के जरिए खर्च करते हैं। और दूसरा कि आप कैश कैरी करें जिसकी एक सीमा है, उससे ज़्यादा कैश भी आप नहीं ले जा सकते, उस कैश को लेकर जाएं और उसका इस्तेमाल करें, या अपना डेबिट कार्ड लेकर जाएं और वहां विड्रॉ कर लें। ये इन तरीकों से आप विदेश में खर्च कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड के जरिए जो पेमेंट करते थे उन्हें आमतौर पर इस ढाई लाख डॉलर की सीमा में शामिल नहीं माना जाता था क्योंकि वो क्रेडिट होता था, लेकिन अब इस सीमा में इसे भी शामिल कर लिया गया। दूसरी एक और महत्वपूर्ण सूचना इसके साथ ही सर, जो रिजर्व बैंक ने बदलाव किया है कि वहाँ जो भी ट्रांजेक्शन किए जाएंगे उनके ऊपर बीस परसेंट का ट्रांजेक्शन टैक्स भी लगाया जाएगा, इसको टीसीएस कहा जाएगा। यानी क्रेडिट कार्ड के जरिए वहाँ कोई भी आप खरीदारी कर रहे हैं तो उसका बीस परसेंट का टैक्स भी वहाँ पे करना होगा। इसके बाद क्रेडिट कार्ड से विदेश में में शॉपिंग करना, खर्च करना सामान्य लोगों के लिए बेहद मुश्किल होने वाला, काफ़ी कठिन होने वाला है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड कार्ड एक तो क्रेडिट कार्ड से खर्च करने के बाद आपको एक्सचेंज रेट का डिफरेंशियल भी पे करना पड़ता है जो सामान्य रूप से आप, और उसके अलावा आपको ब्याज और फिर ये टीसीएस भी लगने वाला है। सरकार की कोशिश ये है कि जितने भी ट्रांजैक्शन विदेश में हो रहे हैं उन्हें एक ही सीमा में रखकर उन्हें मॉनिटर किया जा सके, क्योंकि माना जा रहा है कि बहुत सारे लोग फीस पेमेंट्स के लिए, बाकी चीज़ों के लिए क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि अगर आप बच्चों की फ़ीस या बाकी चीज़ों के लिए पैसा भेजते हैं और बैंकों के जरिए भेजते हैं तो वो इस प्रक्रिया से, इस क्रेडिट कार्ड की प्रक्रिया से बाहर है। लेकिन ये नियम विदेशी विदेश यात्रियों के लिए, विदेश में जाने, जाने, जाने वालों के लिए के लिए थोड़ा चुनौती बनेगा और उनकी लागत बढ़ाएगा।